सो हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि pubg मोबाइल और bgmi के अपकमिंग 2.9 अपडेट में कौन कौन सी गन की अपग्रेड स्किन्स आने वाली हैं, नेक्स्ट पॉपुलैरिटी बैटल के रिवॉर्ड्स, साथ में नई थीम से रिलेटेड जो भी बैकग्राउंड लॉबी आपको देखने को मिलेगी, और जैसे कि bgmi में शॉप अभी तक रिफ्रेश नहीं हुई है और उसमें भी परचेज बोनस में क्या क्या रिवॉर्ड्स मिलेंगे ये सब आपको यहीं पता चलेगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, अपनी nextsupercar के लीक्स आ चुके हैं जो pubg और bgmi में दोनों में आएगी। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अब सबसे पहले बात करते हैं nextsupercar के कोलेब्रेशन की, जो कि सबसे पहले तो pubg मोबाइल के साथ ही होगी और फिर आपको bgmi में देखने को मिल जाएगी। तो इस सुपर कार का नाम है Pagani. तो जो इसके लकी स्पिन्स होने वाले हैं वो आपको pubg मोबाइल में 2.9 अपडेट से पहले ही देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि डॉज कार्स के टाइम पे हुआ था। तो अभी इसमें कुल मिलाकर के Pagani के चार मॉडल्स आपको pubg मोबाइल में देखने को मिल सकते हैं, जिसमें सबसे पहले ये रेड कलर की कार आएगी, जिसका यहाँ पर मॉडल कुछ मैंने सर्च किया है तो इसका नाम कुछ होरा रोडस्टर करके आया है, जो कि आपको pubg मोबाइल में देखने को मिल जाएगी। और जो कार लवर्स हैं उनको ये पता ही होगा, तो प्रोनाउंसिएशन इधर उधर जाए तो भाई जाने देना। अब देख लेते हैं सेकंड मॉडल, जो कि यहाँ पर फिर से Pagani होरा करके आया है। तो ये स्किन आपको कुछ पर्पल कलर में देखने को मिल जाएगी, और अगर हम कलर वाइज देखें तो यहाँ पर पिंक टिंट में भी ये दिख रही है। तो देखने में तो काफ़ी मस्त लगने वाली है, क्योंकि जो इसका गेट है वो भी आपको दोनों साइड से ऊपर की तरफ ओपन करता हुआ दिखेगा। इसके बाद जो इसका नेक्स्ट मॉडल आएगा, जो आपको यहाँ पर ब्लैक कलर में देखने को मिल रहा होगा, तो इस मॉडल का नाम यहाँ पे आएगा वायरा आर, जो कि प्रोनाउंस करने में तो काफ़ी कठिन है, बट ये आपको pubg मोबाइल के अंदर स्किन तो देखने को मिली जाएंगी। और शायद जो मैंने मॉडल बताया इसी नाम से आपको pubg मोबाइल में भी देखने को मिल जाए सुपर कार की स्किन्स। इसके बाद लास्ट सुपर कार की जो स्किन है उसका नाम है Pagani यूटोपिया। तो इसका नाम यहाँ पे कुछ डिफरेंट हो जाता है, और जो इसका मॉडल है वो भी आपको बहुत डिफरेंट देखने को मिल रहा होगा, स्टील ग्रे कलर में। तो ये सारी स्किन्स आपको nextsupercar कोलैबोरेशन में देखने को मिलेंगी। और जहाँ तक मुझे देखने से लग रहा है तो ये कूप आर बी जो अपनी टू सीटर कार होती है उसके लिए ये स्किन्स आ सकती हैं। बाकी ये वाली कार आपको लकी स्पिन के अंदर देखने को मिलेगी या फिर speeddrift वाले इवेंट के अंदर, ये तो आगे आने वाले टाइम में पता चलेगा, बट देखने से इसका ये लग रहा है कि ये speeddrift के अंदर आएगी। तो ये तो थे nextsupercar के सारे लीक्स। इसके बाद आपको देखने को मिलेंगे कुछ पॉपुलैरिटी बैटल के रिवॉर्ड्स। तो जो नेक्स्ट पॉपुलैरिटी बैटल आने वाला है उसमें आपको ये वाली थीम लॉबी देखने को मिल सकती है, जिसके अंदर इमेज में तो पोलर बियर बना हुआ दिख रहा है और यहाँ पर थीम भी कुछ विंटर से रिलेटेड होने वाली है। इसके बाद इससे रिलेटेड यहाँ पर एक प्लेयर इन्फो कार्ड आपको देखने को मिलेगा, और विंटर थीम पे ही जो नेक्स्ट नेम बैज है वो भी देखने को मिल सकता है। और इसके बाद यहाँ पर आपको एक क्रिस्टल सा दिख रहा होगा, तो इसका नाम यहाँ पर कुछ रफ क्रिस्टल स्टोन करके है, और मुझे ये नहीं पता है कि कहाँ यूज़ होता है, बट ये भी नेक्स्ट पॉपुलैरिटी बैटल में एज ए रिवॉर्ड देखने को मिलेगा। फिर एक नई सोशल प्लेयर कार्ड की थीम और प्लेयर इन्फो कार्ड की थीम यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है पॉपुलैरिटी बैटल के रिवॉर्ड्स के अंदर। और सेम इसी थीम के ऊपर एक नेम बैज भी है। अब इसके बाद आपको 2023 की पॉपुलैरिटी बैटल का Avatar frames देखने को मिलेगा। फिर इसके बाद यहाँ पर ये नेम बैज है।
अब देख लेते हैं कुछ नेक्स्ट Avatar frames और bgmi में जो परचेज बोनस आने वाला है वो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कुछ Avatar फ्रेम देखने को मिलेंगे, जिसमें से सबसे पहला ये वाला है civilised glory dynamic avatar frame, और ये आपको अल्टीमेट फॉर्म में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर कुछ एनिमेशंस भी ऐड होंगी जो भी आपको नहीं दिख रही होंगी, बट जल्दी इसकी फाइनल फॉर्म आपको दिख जाएगी। और ये वाला Avatar फ्रेम देखने से लग रहा है कि ये कोई अल्टीमेट स्पिन के अंदर आएगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट Avatar फ्रेम आपको ये वाला देखने को मिलेगा, जिसका नाम है विंटर बॉर्डर, और ये देखने से भी विंटर थीम से रिलेटेड लग रहा है। फिर इसके बाद ये वाला जो नेक्स्ट Avatar फ्रेम है इसका नाम है dawn flora and next summer Christmas avatar frame. तो ये वाला फ्रेम आपको किसी क्रिसमस वाले इवेंट के अंदर देखने को मिल सकता है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट Avatar फ्रेम आएगा 2023 ice and snow festival avatar frame. तो नई थीम आने के बाद कुछ ऐसे इवेंट्स आएंगे और उसमें आपको एक इवेंट देखने को मिलेगा स्नो एंड फेस्टिवल, उसके अंदर ही ये वाला Avatar फ्रेम मिल सकता है। फिर इसके बाद यहाँ पर एक Avatar फ्रेम है मेगामाटो, तो ये वाला हो सकता है किसी अल्टीमेट स्पिन का हो। और इसके बाद नेक्स्ट है क्लावा कोका, और ये देखने से आपको विंटर थीम पे ही लग रहा होगा। फिर जो नेक्स्ट Avatar फ्रेम है वो न्यू ईयर के टाइम पे एक इवेंट आएगा, उसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसका नाम ही यहाँ पर न्यू ईयर Avatar फ्रेम है। और इसके बाद आपको जो नेक्स्ट Avatar फ्रेम देखने को मिल रहा होगा तो यहाँ पर कुछ रेनडियर के जो सींग होते हैं वैसे बना हुआ है, तो इसका मतलब आपको ये 2.9 अपडेट की थीम में ही देखने को मिल सकता है। और इसके बाद नेक्स्ट Avatar फ्रेम है फेस्टिव रेत और चैंपियंस अटैक Avatar फ्रेम। फिर जो अपना 2023 PMGC का Avatar फ्रेम आएगा वो है ये। और इसके बाद टारबोन करके ये Avatar फ्रेम है, तो ये भी आपको किसी इवेंट के अंदर ही देखने को मिलेगा, हो सकता है किसी लकी स्पिन का हो। फिर नेक्स्ट आपको इनसे रिलेटेड ही कुछ अवतार्स देखने को मिल जाएंगे। और अब बात करते हैं नए परचेज बोनस की। तो अभी तक जैसे कि bgmi में पुरानी वाली शॉप चल रही है और उसी कारण से आपको A2 का जो डिस्काउंट वाउचर था 60 यूसी का वो भी देखने को नहीं मिला। तो जब नई शॉप आएगी उसके अंदर आपको नेक्स्ट रॉयल पास का 60 यूसी वाला वाउचर देखने को मिल जाएगा, जो कि 60 यूसी परचेज करने के बाद ही आप कलेक्ट कर पाओगे। और यहाँ बैकग्राउंड में जो आउटफिट दिख रहा है वो इस परचेज बोनस का ही है। अब इसके बाद आपको यहाँ पर वॉच वीडियोज़ वाला एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो एक नया फीचर है जो कि 2.9 अपडेट के बाद आपको देखने को मिलेगा pubg और bgmi दोनों में। और बेसिकली इसमें क्या होगा, जैसे कि आप बाकी ऐप्स में ऐड देख करके कुछ रिवॉर्ड कलेक्ट करते हो, तो यहाँ पर भी आपको एड्स देखने पड़ेंगे और एक ऐड पे कोई रिवॉर्ड नहीं है, यहाँ पे 5-6 आपको एड्स देखने पड़ेंगे तब जाके एक रिवॉर्ड मिलेगा। और इस रिवॉर्ड का भी यहाँ पर नाम है एजी करेंसी, तो वही आपको मिलेगी ऐड देख करके। और इसके साथ जो आईडी लेवल अप करने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए होता है वो आपको मिल जाएगा कुछ 40 या फिर 30 ऐसा कुछ। और अब देख लेते हैं नेक्स्ट लॉबी थीम जो भी आने वाली है दिवाली के बाद की, जो भी आपको 2.9 अपडेट के अंदर देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर टोटल 3 लॉबी थीम्स हैं, जिसमें आपको एक तो अभी दिख रही होगी जिसमें PMGC 2023 का बैकग्राउंड बना हुआ है। तो ऐसे कुछ लॉबी थीम आपको 2.9 अपडेट के अंदर देखने को मिलेगी। इसके बाद अपना जो नया थीम आने वाला है फ्रोस्ट फेस्टिवल करके कुछ आएगा, उसके ऊपर भी यहाँ पर एक थीम है आइस क्रिस्टल कैसल। तो यहाँ पर आपको बैकग्राउंड में एक कैसल देखने को मिल रहा होगा जो कि पूरा आइस का है और उससे पहले ही एक स्नो से कवर्ड जो विलेज है वैसा कुछ दिख रहा है।
तो जो वीकेंडी में नया हॉट ड्रॉप डिज़ाइन किया गया है इस विंटर थीम के लिए, उस पर ये बेस्ड है। और इसके बाद भी एक और लॉबी थीम देखने को मिलेगी जो कुछ ऐसी दिखेगी, जिसमें विंटर थीम के अंदर बैकग्राउंड में एक कैसल बना हुआ है। और इस लॉबी का नाम यहाँ पे रखा गया है मिनी सिविलाइजेशन वंडर्स। ये सारी लॉबी थीम्स आपको 2.9 अपडेट के बाद देखने को मिलेगी। और अब देख लेते हैं नेक्स्ट अपग्रेड स्किन्स कि कौन कौन सी गन पे अपनी नेक्स्ट अपग्रेड स्किन्स बेस्ड होंगी। अब सबसे पहले मैंने आपको कल की वीडियो में दिखा दिया था कि एक Akm की स्किन आएगी डिसीसिव डे करके, फिर ए फोर रॉयल पास के अंदर डी बी एस की एक स्किन आएगी जो कि लेवल थ्री तक आप अपग्रेड कर पाओगे। और उसके बाद यहाँ पर एक यू एम पी की स्किन आएगी जिसका नाम होगा ओरिगामी ड्रेक, और इसे आप लेवल एट तक अपग्रेड कर पाओगे। तो इसका मतलब ग्लोरियस मूवमेंट भी इस वाली गन में आपको देखने को मिल सकता है। और अभी इन सारी स्किन्स के वेपन लैब में जो इफेक्ट होते हैं वो सब अभी देखने को नहीं मिलेंगे, बट जैसे ही इनके फुल लीक्स आएंगे तो मैं इसके ऊपर भी एक फुल वीडियो बना दूंगा कि कौन कौन सी नए अपग्रेड गन्स आपको देखने को मिल सकती है और उनकी बेसिक, एडवांस और फाइनल फॉर्म कैसे दिखने वाली है pubg और bgmi के अंदर। फिर यहाँ पे बात करते हैं एक एम सिक्सटीन की स्किन आने वाली है प्रिसाइज प्रीडेटर, जो कि आप लेवल फाइव तक अपग्रेड कर पाओगे। इसका मतलब फायर आर्म, ऑर्नामेंट और जो लूट क्रेट है वो इस गन से गायब रहेगी। और अभी जो आपको स्क्रीन पे एम सिक्सटीन की स्किन दिख रही है ये वाली स्किन नहीं है, बल्कि यहाँ पर कुछ ग्लिच हुआ है जिसकी वजह से यहाँ पर पुरानी स्किन अप्लाई हुई है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट गन की स्किन आएगी हनी बैजर, तो पहली बार आपको एक अपग्रेडेबल स्किन हनी बैजर की भी देखने को मिल जाएगी जिसे आप लेवल फाइव तक ही अपग्रेड कर पाओगे। तो पहली स्किन आ रही है हनी बैजर की, तो इसका क्रेज़ भी बढ़ सकता है। और अब देख लेते हैं सबसे लास्ट स्किन जो कि आएगी एम सेवन सिक्स टू की। तो ये जो स्किन है ये पी एम जी सी स्पेशल होने वाली है और इसमें आपको सिर्फ ऑन इट इफेक्ट देखने को मिल सकता है, जैसे कि हेलफायर वाली गन है उसका आपको देखने को मिला था। और एक शुरुआत में पी एम जी सी में जो स्कारल की स्किन आई थी वैसे कुछ इसके ऊपर एनिमेशन होने वाले हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर आपको एक पेन की स्किन भी देखने को मिलेगी, तो ये भी अभी तक रिवील नहीं हुई है, बट ये कुछ नॉर्मल सी स्किन होगी। और यही सब कुछ था जो मुझे आपको इस वीडियो में दिखाना था। अगर ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में pubg और bgmi के नए अपडेट और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।